डियर स्टूडेंट्स, इसमें हम पढ़ेंगे skin depth के बारे में। skin depth जो टर्मिनोलॉजी है ये आपको तब इंट्रोड्यूस कराई जाती है जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो हैं आपकी Conducting medium के अंदर ट्रैवल करती हैं। अभी इसकी जो डेफिनेशन है, किसकी, skin depth की जो डेफिनेशन है वो कुछ इस तरीके से है। The distance at which the amplitude of EM wave is attenuated to, यानी कि डिक्रीज हो जाता है one by E times its initial amplitude, उस डिस्टेंस को हम कहते हैं skin depth और Penetration Depth. यानी कि वो डिस्टेंस जिस पर आपका ये जो एम्पलीट्यूड है ये equal to one by E times E naught रह जाए, उस डिस्टेंस को हम कह देते हैं कि ये हमारा skin depth है। अगर इसको डायग्राम के हिसाब से आप थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे तो कुछ इस तरीके से है। ये जो ब्लू वाली लाइन है यहाँ पर, ये आपका मटेरियल की सरफेस है, ठीक है। अब इससे पहले जो आपकी वेव है यहाँ पर आपका इनिशियल एम्पलीट्यूड कितना है, ई नोट, यानी मटेरियल के अंदर जैसे ही इस वेव ने पेनिट्रेट किया तो पेनिट्रेट करने के साथ ही इसका जो एम्पलीट्यूड है वो अपना डिक्रीज होना शुरू हो गया। डिक्रीज होते होते जब इसका एम्पलीट्यूड जो है वो कितना बचेगा, जब इसका एम्पलीट्यूड यानी कि ये एम्पलीट्यूड आपका सिर्फ one by E times E naught बच जाए, उस डिस्टेंस को हम क्या कह देंगे, skin depth. यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की ये जो दूरी है, इस दूरी को हमने skin depth कह दिया है, ठीक है। अभी इसका डेफिनेशन आपको पता चल गया, इसका आपको पता चल गया डायग्राम के हिसाब से भी कि इसे skin depth किसको कहते हैं। इसको हम अगर मैथमेटिकल तौर पे देखें तो मैथमेटिकली इसको डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं and delta is equals to आपका होता है वन बाय बीटा, जहाँ पे बीटा जो है वो आपका एटीन्यूएशन कांस्टेंट है। बीटा क्या है आपका, एटीन्यूएशन कांस्टेंट, ठीक है। इसको एटीन्यूएशन कांस्टेंट क्यों कहते हैं, जो इससे पिछले वाला लेक्चर था मैंने आपको उसमें EM waves in conducting medium की डिफरेंशियल इक्वेशन या कहें कि उसकी वेव इक्वेशन मैंने आपको डेराइव करके बताई थी, तो उसमें आपका ये जो बीटा कांस्टेंट है ये एम्पलीट्यूड के साथ निकल करके आया था और ये कुछ इस तरीके से आया था, ई नॉट इंटू ई की पावर माइनस बीटा जेड। यानी कि ये जो ई नॉट इसका ओरिजिनल यानी या कहें कि इनिशियल एम्पलीट्यूड था ई एम वेव का, उसके एम्पलीट्यूड को ये जो बीटा फैक्टर है ये डिक्रीज कर रहा था जैसे जैसे आपका ई एम वेव मटेरियल के अंदर घुसता चला जा रहा था, ठीक है। तो वहाँ पे ये आपका एटेन्यूएशन कांस्टेंट था। अब चूंकि ये इसके एम्पलीट्यूड को डिक्रीज कर रहा है इसीलिए हमने इसको कहा था कि ये हमारा एटेन्यूएशन कांस्टेंट है। वहीं पे आपका एक और कांस्टेंट आया था अल्फा, उसको हमने कहा था कि ये हमारा फेज कांस्टेंट है। ये हमारा क्या है, फेज कांस्टेंट। हालांकि फेज कांस्टेंट का यहाँ पे कुछ लेना देना नहीं है। अब हम इसको गुड कंडक्टर के लिए कैलकुलेट कर लेंगे। किसको कैलकुलेट करेंगे गुड कंडक्टर के लिए, डेल्टा को, ठीक है, क्योंकि इसके बेसिस पे हमें न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। वो देख लेते हैं अब कैसे करते हैं। जो बीटा था वो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको कैलकुलेट करके बताया था। बीटा इज इक्वल्स टू आपका आया था mu epsilon omega square divided by two is equals to minus one plus under root one plus sigma by epsilon omega का होल स्क्वायर। यहाँ पे एप्सिलॉन आपकी परमिटिविटी है, एप्सिलॉन आपकी क्या है, परमिटिविटी है, ओमेगा आपका क्या है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, सिग्मा क्या है आपका, कंडक्टिविटी है। अब गुड कंडक्टर्स के लिए क्या होता है, गुड कंडक्टर्स के लिए सिग्मा बाय एप्सिलॉन ओमेगा आपका बहुत वन से काफी ज्यादा बड़ा होगा, यानी very very greater than one. Very very greater than one क्यों होगा, क्योंकि सिग्मा यानी जो कंडक्टिविटी है वो कंडक्टर्स की, गुड कंडक्टर की बहुत ज्यादा हाई होगी, ठीक है। अब चूंकि सिग्मा बाय एप्सिलॉन ओमेगा आपका वन से बहुत ज्यादा बड़, बड़ा होगा, तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन ओमेगा के साथ वाले ये वाला वन और ये वाला वन जो है, इन दोनों को हम कर देंगे इग्नोर। इनको इग्नोर करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये तो बाहर वाला मटेरियल आ गया आपका, इसको जरा दूसरे कलर से शेड कर देते हैं। Mu epsilon omega square by two ये और mu epsilon omega square by two ये आपका एज इट इज रह गया। अब यहाँ था ये आपका sigma by sigma by epsilon omega का होल स्क्वायर, तो ये अंडर रूट के अंदर है तो आपका स्क्वायर यहाँ से खत्म हो जाएगा क्योंकि अंडर रूट के अंदर है। आपके पास क्या बचेगा, सिर्फ sigma divided by epsilon omega. अब एक ओमेगा से इसका एक ओमेगा कट किया, कट गया आपका, एप्सिलॉन से एप्सिलॉन कट गया, तो आपके पास क्या बचा, सिर्फ mu sigma omega by two. ये आपकी बीटा की वैल्यू आ गई। ये बीटा की वैल्यू किसके लिए आ गई, गुड कंडक्टर्स के लिए। अब जो skin depth है उसको आप कैसे डिफाइन करते हो, skin depth delta is defined as one by beta. Beta की वैल्यू आपने ये कैलकुलेट कर ली, mu sigma omega divided by two under root के अंदर, ये वैल्यू यहाँ पुट कर दी बीटा की जगह, delta is equals to one by beta. अब ये इक्वल टू बन गया आपका under root two divided by under root mu sigma omega. Omega जो होता है angular frequency, omega equal to किसके होता है आपका, टू पाई न्यू के, ठीक है, ये आपका ओमेगा होता है। तो इस ओमेगा की जगह, इस ओमेगा की जगह टू पाई न्यू रख दिया हमने यहाँ पे। अब आपका टू से टू कट गया तो क्या बच गया, वन बाय अंडर रूट, ये रहा आपका पाई ये रहा आपका पाई, फिर आपका म्यू, फिर आपका सॉरी न्यू, फिर आपका म्यू, फिर आपका सिग्मा। तो डेल्टा गुड कंडक्टर्स के लिए कितना आ गया, one by under root pi nu mu sigma, ये आपका फॉर्मूला हो गया। ठीक है, डेल्टा यहाँ पे लिख लेते हैं एक बार, delta is equals to one by under root pi nu mu sigma. अब यहाँ से आप देख पा रहे हो कि ये जो skin depth है आपकी डेल्टा, ये आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किस किस के, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एक तो फ्रीक्वेंसी के, ये रहा न्यू, यानी higher the frequency lower the skin depth. अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ मैंने लिखा भी है skin depth delta decreases with increasing frequency. क्यों? क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो डिनोमिनेटर में है, और ऐसे ही अगर आपकी कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी तो भी आपकी skin depth जो है वो घट जाएगी। ठीक है, क्योंकि सिग्मा भी आपका डिनोमिनेटर में है। अब इसी वजह से एक बहुत ही अच्छा ऑब्जर्वेशन है, वो भी मैंने यहाँ पे मेंशन किया है कि skin depth जो है वो गुड कंडक्टर्स के लिए हाई फ्रीक्वेंसी पे बहुत ही स्मॉल होती है। क्यों? एक तो गुड कंडक्टर, गुड कंडक्टर मतलब सिग्मा भी हाई, हाई फ्रीक्वेंसी मतलब न्यू भी हाई, ठीक है, तो न्यू और सिग्मा दोनों हाई हो गए, डिनोमिनेटर काफी बड़ा हो गया तो डेल्टा छोटा हो जाएगा, तो skin depth कैसा हो जाएगा आपका, skin depth हो जाएगा वेरी स्मॉल। तो क्या इसकी वजह से क्या होता है, हाई फ्रीक्वेंसी वाले केसेस में करंट जो है वो सिर्फ आपका कहाँ पर फ्लो करता है, सिर्फ सरफेस पे फ्लो करता है गुड कंडक्टर्स के। हाई फ्रीक्वेंसी के लिए जो करंट है वो आपका गुड कंडक्टर्स के सरफेस पे फ्लो करता है, और चूंकि वो सरफेस पे फ्लो करता है इसी इफेक्ट को हम कहते हैं स्किन इफेक्ट। अगर कोई आपको पूछ ले कि स्किन इफेक्ट किसे कहते हैं, ठीक है, ये साथ में आप डायग्राम बना देंगे बहुत ही अच्छा सा ये डायग्राम, और इसको अगर सुंदर तरीके से आप बना पाएँ तो इसको बना दीजिएगा, इस तरीके से skin depth दिखा दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे अपना कंप्लीट uh, कर लिया skin depth का डेफिनेशन, skin depth का फॉर्मूला गुड कंडक्टर्स के लिए, और इसी पे बेस, बेस्ड आपको न्यूमेरिकल्स आते हैं। तो इससे नेक्स्ट वाले जितने भी आपके अभी वीडियो लेक्चर्स हैं उनमें हम लोग इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेंगे जो पीवाईक्यू में आपसे पूछे गए हैं। यहाँ पे आपको मैंने थोड़ा सा बताया है कि जो एप्सिलॉन है वो परमिटिविटी होती है और जो म्यू है वो आपकी परमिएबिलिटी होती है। आपको ये फ्रिक्वेंटली देखने को मिल रहा होगा। ये दोनों के दोनों ही जो कॉन्स्टेंट्स हैं ये आपका आ, क्या रिफ्लेक्ट करते हैं? रिफ्लेक्ट करते हैं कि फील्ड की एबिलिटी क्या है मटेरियल को पास करने की, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड की एबिलिटी क्या है मटेरियल को पास करने की, वो एबिलिटी रिप्रेजेंट की जाती है आपकी एप्सिलॉन के द्वारा, और मैग्नेटिक फील्ड की एबिलिटी क्या है वो रिप्रेजेंट की जाती है म्यू के द्वारा। इन दोनों में इतना सा ही डिफरेंस है, इसीलिए जहाँ जहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वहाँ वहाँ एप्सिलॉन आता है, जहाँ जहाँ मैग्नेटिक फील्ड होता है वहाँ वहाँ आपका म्यू आता है, यानी कि परमिएबिलिटी आती है, ठीक है। आई होप कि इसमें आपको skin depth समझ में आ गया हो। इतनी सी डेफिनेशन है, इससे ज़्यादा डेफिनेशन नहीं है। ये डायग्राम हमेशा ध्यान रखिएगा इसको बनाने के लिए। एंड ऑल द बेस्ट। अभी इसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल्स करेंगे। इसको शेयर कर देना उन स्टूडेंट्स के साथ में जो अभी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, उनको बोलो कि बहुत छोटा सा टॉपिक है, इसको प्रिपेयर कर लें, because it's an exam time, it is necessary to prepare all these topics जो कि आते ही आते हैं कंपल्सरीली। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये, चाहे आप बीएससी की पढ़ाई करें या आप बीटेक की पढ़ाई करें या जो भी सब्जेक्ट जिसमें आप फिजिक्स को पढ़ रहे होते हैं, तो वहाँ पे ये बहुत छोटा और बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। Thank you.